मित्रों, दोस्तों and फ्रेट्स आज जुलाई 13, 2018 की शाम को डायलोग विद प्रोफेसर नमिल कुपता में मैं आप सभी का एक बार फिर से सादर अभिवादन, खुशामदीर and वेलकम करता हूँ पिछले एपिसोड में हमने पंचायती राज सिस्टम के हिस्टॉरिकल पक्ष को जाना था बोथ इंशिंट एंड मॉडरन आज हम भारत के प्रजातत्र की ट्रेन के पट्री से उतर जाने की चर्चा को आगे बढ़ाते हुए शंक्ला के माचवे भाग में चर्चा करेंगे कि किस तरह से पंचायती राज सिस्टम को इस देश में और किन कारणों से डैमेज हुआ हलाकि मैंने पिछली बार ये कहा था कि इस एपिसोड में हम चर्चा करेंगे कि सम्मिधान के 26 जनवरी 1950 के लागू हो जाने के बाद से अब तक आर्टिकल 49-A में समय समय पर संशुदित करने वाली कमेटियों के बारे में मगर बाद में मुझे लगा कि पहले उन कारणों को डिस्क्स करना अधिक उचित होगा जिनके कारणों से इन कमेटियों को बनानी की जरूरत पैदा हुई इसे जानकर हमको भारत में प्रजातंतर के डिरेल्मेंट के करने और उसके दारा हुए डैमेज को समझने में आसानी होगी साथी आप याने के भारत के नागरिक प्रजातन्त को किस तरह से हमारे देश में शांती पूर्वक और सम्मिधानिक तरीकों से पुनर स्थापित करने में मदद कर सकेंगे हो सकता है कि जीवन की आपाधापी से परेशान आप में से बहुतों का मन अधिकांश भारतियों की तरह कुछ निराशा जनक रविये से ग्रस्त हो गया हो मगर मैं आप सभी से फिर भी आग्रह करूंगा कि मेरी इस तक्रीर को अंत तक ध्यान से सुने और उसके बाद आप अपने स्वैम के मन और आत्मा से पूछें कि वे क्या कहते हैं आप सभी जानते हैं कॉंस्टिट्ट असेम्बली के चेर्मिन डॉक्टर भीमरा उंबेडगर का मत हमारे राश्ट्रपिता महत्मा गांदी से काफी अलग था उन्होंने ये कहते हुए कि भारत जैसे पिछले राज्ज में पंचायती राज ग्रष्टाचार और लोकतंतर की म्रत्यू की खाई साबित होगा अपना कठोर विरोध भी दर्ज कराया था शायद उस सब्हें ये बात किसी को इतने अच्छी नहीं लगी होगी लेकिन आज हम हर इस्तर पर उसे चरतार्थ होता देख रहे हैं खैर समिधान में पंचायती राज को आर्टिकल 40 के रूप में Non-Enforceable Directive Principle of State Policy के Part 4 में शामिल किया गया जिसमें इस पश्ट लिखा है कि राजी आने की देश की सरकार देश में हर इस्तर पर पंचायतों को विवस्तित करने के लिए कदम उठाएंगे और उन्हें Self-Government की Unit के रूप में कारी करने में सक्षम याने Empower करने में उनकी हर्थ ऐसे आवशक मदद करेंगे समिधान दर्माताओं की इस आशा की नई पंचायत और नगरपालिकाएं Direct Participatory Representative Democracy के एक नई युक का इस देश में शुरुवात करेंगे ऐसा मानना था वे सोचते थे कि 1950 में लगबग 40-60 लाख Directly Elected People's Representative जिन में एक तिहाई महिलाएं होंगी भारत में Local Governance के द्वारा Republican Democracy के एक नई चैप्टर की शुरुवात करेंगे आप सभी जानते हैं कि उस सपना का क्या हुआ हमारे देश में एक प्रख्यात Constitutional Expert है सिरी सुभाज कश्यप उनकी किताब Our Constitution को पढ़ते समय जब मैं उसके पेज 351 पर दो लाहिने लिखी हैं जिसने मेरा ध्यान आकरिष्ट किया मैं उनको आपके सामने बोलता हूँ तुर्भागे से हमारे देश में पंचायतों और नगरिपालिकों जैसे दोनों ही संस्थानों को कभी भी संतोष जनक धंग से काम नहीं करते दिया गया और नहीं उन्हें सक्षम बनाये गया ये पूरा किस्सा बेहां कर देता है लेकिन हम थोड़ा सा और डिफ्ट में जाते हैं 1984 में श्री राजीव गांदी के देश के छटवे प्रदान मंतरी का कारिभार समालने तक पंचायतों और परिशदों और पालिकाओं से सम्मंदित आर्टिकल 49 में किसी भी सम्मिधानिक संशोधन को लाने के लिए कोई गंभीर रुची या पहल संसत के सामने पस्तुत नहीं की गई थी और नहीं इस पर कोई ध्यान दिया गया था राजिव गांदी के इस प्रयास को भी केंद्र सरकार द्वारा राज्यों के अधिकारों में हस्तक्षेव करार करते हुए लगभख सभी ने कच्रे की टोकरी तक पहुचा दिये बाद में देश के नवे प्रधान मंतरी स्री नर्सिमा राहों ने 1991 में उसी संशोधन को दुबार से प्रस्तावित किया और इस बार वो 73rd और 74th संशोधन अधिनियम 1992 के नाम से 24th April 1993 को इस देश में लागू हुआ इसके फलसरूप लोकल सेल्फ गवर्नेंस के संस्थानों नेमली पंचायत, ब्लॉक, डिस्ट्रिक्ट, कमिटीज और शेहरों में नगर परिशदों और पालकाओं को constitutional bodies का दर्जा परदान किया गया और साथ ही उनको self-reliant बनाने के लिए बहुत सारे fundamental changes किये गए आपके लिए यहां यह जानना महत्पूर्ण है कि यह 73rd amendment रूरल इंडिया से संबन्दित है और 74th amendment अर्बन इंडिया से संबन्दित है जहां पे की नगर परिशदें और पालकाओं आती हैं किन्तु भारत एक गणराज है और केंदर द्वारा लाए गए सारे acts राजियों की विधान सभाओं में भी पास होना जरूरी है 1993 में सभी राजियों ने ऐसा नहीं किया और इसलिए कुछ राजे जो छूट गए थे नेमली आंदरप्रदेश, गुजरात, महराष्ट, मद्रप्रदेश, हिमाचल, उडिशा और राजस्थान के ट्राइबल एरियास ये बाद में 1996 में इंक्लूड किये गए आज नागलेंड, मिखाले और मीजुरम तता दिल्ली को छोड़के पंचायती राजववस्था अटलीस्ट कागजो पर लागू है असलियत का तो सभी को आईडिया है आपको याद होगा कि लास्ट एपिसोड में हमारे समिधान के बनाने वालों ने देश को एक वाइदा किया है जिसकी की चर्चा मैंने की थी जिसे नौन अन्फोर्सिबल डिरेक्टिव प्रिंसिपल ऑफ स्टेट पॉलिसी कहते हैं दुर्भागी की बात ये है कि इस सबके चलते वास्तेविक्ता के धरातल पर पंचायती राज को इस देश में कॉंस्टिटूशनल प्रोटेक्शन कभी नहीं मिला नहीं वो वाइदा कभी पूरा हुआ और यही कारण है कि सेल्फ गवर्निंस की पंचायती विवस्था को इस देश में कभी कोई लागूई ही नहीं कर सका और नहीं वो हो सकी इसके पीछे कारण क्या है इनके बारे में डिसकास करते हुए मैं फिर से स्री शुभाष कश्चप जी को कोट करूँगा उन्होंने अपनी ही किताब में ये बात लिखी है कि development के लिए हर सांसद को और राज में MLA और MLCS को हर साल करोडों की रकम जिसे MPLAT FUND कहते हैं स्वैम के विवेक से खर्च करने के लिए दी जाती है इस रकम को खर्च करने के लिए एक guideline भी बनाए गई है लेकिन ये रकम इत्ती बड़ी है कि ये MLA और MP और MLCS अपना सारा समय या तो उसको अपने तरीके से खर्च करने में या उसकी रकम को बढ़ाने के लिए संसद और विधायका पे दबाव बनाते हुए अपना सारा समय गुजार देते हैं इस रैकेट में लगबग सभी लोग शामिल होते हैं यदि सम्विधान में पंचायती राज की local self-governance की कलपना है तो यहाँ यह प्रशन उठता है कि MP, MLA और MLC गाओं शहरों की विकास योजनाओं में एक्जिकेटिव के रूप में किस तरह से शामिल हो सकते हैं जबकि वहाँ पे अल्डिडी ग्राम सभा ब्लॉक लेवल की और डिस्टिक लेवल की कमिटीज बनी हुई हैं जिसमें की नागरिक का पार्टिसिपेशन अवेलिबल है यह बात मुझे लगता है कि पंचायती राज सम्विस्था के समिधान में लिखी मूल भावना और गणतंत्र की योजना का सीधा-सीधा उलंगन है जमीनी सचाई यह है कि देश की संसद में बैठे सांसद और राज्यों में विधायक अपने ही छेत्र जैसे कि गाओं और शहरों में डिवेलप होती लोकल लीडर्शिप को अपने प्रतेदंद्री के रूप में देखते हैं स्पष्ट है कि इसी भावना से शुरू होता है उनके अपने विक्तिकत राज्योंतिक कारणों से अपने टट्टूओं और बाहू बलियों को बढ़ाने और वहां पैदा होने वाली लोकल पॉपुलर लीडर्शिप को मिटाने का सिलसला आज सारा देश इसी राजनेतिक शक्ति के एकादिकार याने के मुनोपली की लड़ाई में इतना खो गया है कि किसी को भी देश और उसके सम्मिधान की दुर्दशा का ना तो होश है और नहीं वो उसकी परवा करता है इस सब में पिस्ता कौन है देश का नागरिक और मरता कौन है सदियों से हमारे पुर्वजों के द्वारा खोजा गया गोल्डन सेल्फ गवर्मेंट सिस्टम का एक सपना देखने वाला हमारे देश का पवित्र और पूजनिय सम्मिधान इस गोर अपराद का हम लोग या ये देश कितना खामयाजा भुगत रहा है इस पर विचार कीजिएगा तब तक मैं अपने इस वाइदे के साथ की हर मंगलवार शुकरवार की शाम को इसी तरह अगले हफ़ते मंगलवार 17 जुलाई 2018 को हम फिर मिलेंगे और इस बादचीत को आगे बढ़ाएंगे अगले एपिसोड में हम चर्चा करेंगे कि 1957 से लेकर अब तक कितनी कमेटियाज बनी हैं हमारे पूर प्रधार मंत्री श्री अटल वैरी बाजपरी जी के शम्तों मैं कहूं तो हम जानेंगे कि गाओं, देहातों और शहरों ने उनसे क्या पाया और क्या खोया तो अब इस उम्मीद और विश्वास and expectation के साथ कि आप आज की चर्चा पर अपने परिवार और अपने साथियों के साथ विचार करेंगे अपना एक सोतंत निरने बनाएंगे और भारत के पवित्र सम्मिधान के प्रती सची श्रथा और राष्ट भूमी में जनतंतर की स्थापना और प्रियास के महान प्रियास में अपना योगदान करने की बात सूचेंगे शुबरात्री, शुबखैर and गुड़नाइट जाहिन